हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut, a very good morning to all of you. जैसा कि आपको पता है कि सुबह सात बजे की क्लास में हम लोग करंट अफेयर्स डिस्कस करते हैं, तो एज यूजुअल हम इस क्लास को स्टार्ट करेंगे। जिन बच्चों ने भी ज्वाइन कर लिया है, चाहे वो ऐप पर हो या फिर यूट्यूब चैनल पर, फटाफट से कमेंट करके मुझे बता देंगे। आर्यपाल, अंशुपाल, पंकज यादव, पिंटू कुमार, यहाँ पर बालू निदोनी, Ram Sharma, sky, Mohit Verma, good morning everyone. चलिए स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि करंट अफेयर्स किस किस को पढ़ने चाहिए और किस किस को नहीं पढ़ने चाहिए। इतने आप मुझे बता सकते हैं कि कौन कौन से एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, ताकि मैं समझ सकूं कि किन किन बच्चों के लिए ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी हम लोग करंट अफेयर की बात करते हैं बच्चा, good morning Nishar, Suraj, Nikita Chahar, good morning Gopu, ठीक है। तो सभी जो एग्जाम्स के हम लोग बात करते हैं, चाहे वो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो, आपके चाहे एकेडमिक एग्जाम्स हो, वहां पर आपका करंट अफेयर पूछा जाता है, ठीक है। वहां पर आपका करंट अफेयर पूछा जाता है और हम लोग उसको किस तरह से करते हैं, हम लोग डेली करंट अफेयर्स आपके लिए लेकर आते हैं। डेली करंट अफेयर्स में होता क्या है, आपकी रेगुलर प्रैक्टिस बनी रहती है, आप डेली का जो न्यूज है वो आप जान पाते हैं। उसके साथ साथ आप ये भी चीज जान पाते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन इससे आपके बनने वाले हैं। तो वो सभी चीज प्रैक्टिस भी हम लोग यहां पर करते हैं। पहले एक न्यूज कवर करते हैं और उसके बेस पर क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हम लोग यहां पर कवर करते हैं। फटाफट से कौन-कौन से एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं जल्दी से बताएंगे कि कौन-कौन से एग्जाम की प्रिपरेशन आप कर रहे हैं, जल्दी जल्दी से आप मुझे बता देंगे। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Good morning Ashutosh, good morning Aman. हम्म, चलिए आर्यांशी, सीडीएस, मोटला, ठीक है, यूपीएससी, एनडीए, जीडी, सभी, चाहे वो आपका क्या हो, चाहे वो आपका देखिए, चाहे नीट जेई के आप तैयारी कर रहे हो, क्योंकि आपको अपकमिंग एग्जाम सभी में ही ये बच्चा फायदा करने वाला है। क्या करने वाला है? सभी में फायदा करने वाला है। गुड मॉर्निंग सतीश, ललित, ठीक है। तो आप एक तो एक चीज आप पहले जान लीजिए, आप कोई से भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको रेगुलरिटी बच्चा बनाकर रखनी है। सुबह आपकी मोटिवेशन वीडियो आती है, आप सुबह सुबह मोटिवेटेड रहते हैं पढ़ने के लिए, बट क्या होता है after three hours, four hours, five hours आपका जो मोटिवेशन है खत्म हो जाता है। आप चार दिन पढ़ते हैं उसके बाद आपका मोटिवेशन खत्म हो जाता है। तो रेगुलरिटी एक ऐसी चीज है जिसके बेस पर आप, यस बहुत अच्छे विजय, तो रेगुलरिटी एक ऐसी चीज है जिसके बेस पर आप हर एग्जाम क्लियर कर सकते हैं, चाहे वो नीट जेई का एग्जाम है, चाहे वो यूपीएससी का एग्जाम है, चाहे वो आपका SSC, railway, banking, air force, कोई भी एग्जाम, हर एग्जाम आप रेगुलरिटी के बेस पर आप अगर नियमित रूप से पढ़ रहे हैं, ठीक है।
तो इस क्लास को जो कि डेली आपकी सेवन एम पर होने वाली है, आपको इसको डेली कवर करना है, ठीक है। ललाबरी, देवेंद्र, विजय, अनुरोध, सौरभ, ठीक है, सभी बच्चे, ठीक है। I am good sky, how are you? चलिए, तो पहली न्यूज हम लोग फटाफट से, अच्छा, अरे इसके से पहले एक अनाउंसमेंट देख लीजिए कि जो भी बच्चे एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं वो वीआईपी कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Doubtnut का, जिसमें आपको टॉप टीचर्स पढ़ाने वाले हैं, नोट्स मिलने वाले हैं, ठीक। तो ये आपके लिए बेस्ट कोर्स रहेगा अगर आप जीडी की प्रिपरेशन कर रहे हैं। और अगर कोई भी क्वेरी आपको है तो आप इस नंबर पर फटाफट से बात करके इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं आपको कोई भी क्वेरी है, चाहे वो एसएससी से रिलेटेड है, रेलवे से, बैंकिंग से, किसी भी रिलेटेड अगर कोई क्वेरी आपको है तो आप मुझे बता सकते हैं। देखिए, हम लोग न्यूज कवर करेंगे वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही कवर करेंगे, क्योंकि कुछ बच्चे हिंदी माध्यम से तैयारी कर रहे हैं और कुछ बच्चे आपके इंग्लिश माध्यम से तैयारी करते हैं, तो दोनों ही न्यूज हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। आपको जिस भी माध्यम में पढ़ना उस माध्यम में आप पढ़ सकते हैं। कौन कौन से हिंदी माध्यम वाले बच्चे हैं जल्दी से मुझे बताएंगे कि हम लोग हिंदी माध्यम वाले हैं। गुड मॉर्निंग निरंजन। चलिए पहली न्यूज, उड़ीसा के एक साहित्यकार हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, ठीक है, मनोरमा महापात्रा, उनका क्या हो गया है? निधन हो गया है, ठीक है। तो निधन से जुड़ी जो भी खबरें हैं वो एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। जब भी हम लोग ये देखते हैं कि कोई भी फेमस पर्सनैलिटी है उसकी अगर डेथ है तो वो क्या है, बहुत ज्यादा आपका इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो प्रख्यात उड़िया साहित्यकार, सामाजिक कार्यकर्ता और पत्रकार मनोरमा महापात्रा का क्या हुआ है? निधन हुआ है, ठीक है। ये क्या थी? उड़िया का जो दैनिक अखबार था द सोटा, उसकी क्या थी? द समाजा, ठीक है, उसकी क्या थी आपकी? एडिटर थी, संपादक थी, ठीक है। बहुत अच्छे हैं, हिंदी मीडियम वाले हैं, बहुत बढ़िया, ठीक। उन्होंने साहित्य अकेडमी अवार्ड भी जीता है, कब? 1988 में, ठीक है। 1990 में आपको, उन्नीस सौ चौरासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार, 1988 में सोवियत नेहरू पुरस्कार, 1990 में critic circle of India award और 1991 में ईश्वर चंद्र विद्यासागर सम्मान उन्होंने जीता है, ठीक है। तो ये तो हम लोगों ने कई बेटा, ओके बहुत अच्छे, गुड मॉर्निंग। ये तो हम लोगों ने की न्यूज। अब हम देखेंगे, गुड मॉर्निंग कपिल, ठीक, कि किस तरह की, किस तरह की आपकी क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं, किस तरह के प्रश्न बच्चे इसमें से पूछे जाते हैं, ठीक।
चलिए, ये आपके लिटरेचर पर बेस्ड होता है स्काई, जो भी आप पुस्तकें लिखते हैं उस पर बेस्ड होता है। हेलो अभय मिश्रा। चलिए, तो पहला आपका पूछेंगे कि जैसे मैंने आपको बताया जब भी कोई निधन होता है तो किस फील्ड से संबंधित है ये आपका पूछा जाता है। तो आपसे पूछ लिया जा सकता है कि मनोरमा महापात्रा जिनका हाल ही में निधन हुआ है वो किस फील्ड से, किस क्षेत्र से संबंधित है, वो किस फील्ड से, किस क्षेत्र से संबंधित हैं। जल्दी से बताएंगे कि वो किस फील्ड से, किस क्षेत्र से संबंधित है। गुड मॉर्निंग प्राची, आपको यह बताना है कि वो किस क्षेत्र से संबंधित है। ठीक है, स्काई ने आंसर कर दिया है। गुड मॉर्निंग भवन, ठीक है, कपिल ने आंसर कर दिया है, बालू निधोनी ने, निरंजन सानी ने, ठीक है, नैन्सी कुमारी ने। चलिए, तो किस फील्ड से संबंधित हैं आपका? साहित्यकार हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं और क्या हैं आपका? पत्रकार हैं। ठीक है, और क्या पूछा जा सकता है इसमें आपसे यह भी पूछा जा सकता है क्योंकि साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है वो क्या है आपका, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Good morning Balram, hello Vishal. तो वो उन्हें कब दिया गया था? गुड मॉर्निंग मोहन, मोहित, प्रेमलता यादव। चलिए, उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार कब दिया गया था, यह भी आपका यहां से क्वेश्चन बन सकता है। जल्दी जल्दी से बताएंगे। यस भावना चोपड़ा बिल्कुल करेक्ट है। गुड मॉर्निंग यूपीएससी, ठीक है, भावना चोपड़ा कह रहे हैं सोशल वर्कर, बिल्कुल सही है बच्चा। अब आपको बताना है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार कब दिया गया था। निरंजन, मोटला, निशार कौर, विशाल, बहुत अच्छे। बाकी लोग जल्दी जल्दी से बताएंगे। यस बिल्कुल करेक्ट है। 1984 में उन्हें यह अवार्ड दिया गया था। कब दिया गया था? 1984 में, उन्नीस सौ चौरासी में बच्चा यह अवार्ड उन्हें दिया गया था। ठीक है, चलिए, good morning Ashish, good morning Rifat, Abhay. चलो ठीक है, तो ये क्वेश्चन हम लोगों का हो गया कि साहित्य अकादमी पुरस्कार कब दिया गया था। तो ये दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि जो आपकी मनोरमा महापात्रा है जिनका हाल ही में निधन हुआ है, कहां से थी? ठीक है, उनका जो लोकेशन है, जगह जो है वो बच्चा पूछी जा सकती है। तो फटाफट से बताएंगे कि वो कहां से बिलोंग करती थी। ठीक है, ये आपसे पूछा जाएगा कि कहां से बिलोंग करती थी। ठीक है, लोकेशन, जगह आपसे पूछी जा रही है। ठीक है, स्थान आपसे पूछा जा रहा है, फटाफट से बताएंगे। चलो, स्काई ने बताया, कृष्णानंद ने बता दिया, विशाल, दिलसाद, जूली पांडे, आर्यांशी, निकिता चहर, सूरज कल्याण कहां से थी बेटा? उड़ीसा से वो संबंध रखती थी। D R Sachin good morning. कहां से संबंध रखती थी? उड़ीसा से संबंध रखती थी। ठीक है, तो ये तीन क्वेश्चन आपके यहां से हम लोगों ने देखे। इसके बाद हम लोग पोल स्टार्ट करने वाले हैं, क्विज का पोल स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें सभी बच्चे पोल में आंसर करेंगे। और जिन बच्चों को पोल नहीं दिख रहा है, ठीक है, तो जो आपके यूट्यूब वाले हैं वो ऐप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप कमेंट सेक्शन में आंसर कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए पहला क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिखेगा, इंग्लिश में दिखेगा पर इसकी हिंदी में आपको साथ-साथ कराता जाऊंगा बेटा। ठीक है, क्या पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा टेक्स्ट, कौन सा साहित्य ऐसा है जिसमें कश्मीर के राजाओं के बारे में जानकारी मिलती है? कश्मीर के राजाओं के बारे में जानकारी मिलती है। कश्मीर के राजाओं के बारे में बेटा जानकारी मिलती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बच्चा क्या है कि इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, कौन सा सही मैच नहीं है। आपका लिखा हुआ है सामवेद नॉलेज साइंस से रिलेटेड है, ऋग्वेद आपका हाइमन ऑफ प्रेस से रिलेटेड है, अथर्ववेद जो है वो आप उसमें आपके मैजिक फार्मूले हैं, या फिर यजुर्वेद उसमें सेक्रीफाइसल फार्मूले हैं। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही मैच नहीं है। Good morning Sahu, good morning Dilshad. चलिए अब फटाफट से आपको मैं दोबारा से स्क्रीन पर दिखाई दे रहा हूंगा, तो जल्दी से पहले क्वेश्चन का आंसर बताइए कि किंग ऑफ कश्मीर, ठीक है, कश्मीर के राजाओं की जो जानकारी है वो कौन सी बुक में है, जल्दी से बताएंगे कश्मीर के राजाओं की जानकारी। चलिए ईविल एक्शन ने बता दिया है, सूरज, निकिता ने बता दिया है, ठीक है, आर्यांशी ने, मोटला ने, बाकी लोग जल्दी से बताएंगे। क्या है? राज तरंगनी। गुड मॉर्निंग, क्या है? राज तरंगनी आपका सही आंसर है। ठीक है, राज तरंगनी आपका सही आंसर है। चलो आगे चलेंगे कि इनमें से कौन सा इनकरेक्टली मैच है, तो सामवेद जो है वो करेक्टली इन मैच है। ठीक है, बाकी सब क्या है? सही मैच है। बाकी सब क्या है बच्चा? सही मैच है। मेरा नाम नवनीत गोयल है। ठीक है, चलो हो गया जूम। चलो अब चलते हैं अगले। ये न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, खेल से रिलेटेड बच्चा ये न्यूज है। क्या है? खेल से रिलेटेड ये न्यूज है। ठीक है, यस, बहुत बढ़िया निकिता। ठीक है, चलो गुड मॉर्निंग त्रिशा। हरमिलन कौर बैंस ने राष्ट्रीय स्तर पर 1500 मीटर दौड़ में नया रिकॉर्ड बनाया है। कितनी दौड़ में? 1500 मीटर की दौड़ में, एक डेढ़ किलोमीटर की दौड़ में नया रिकॉर्ड, डेढ़ किलोमीटर के ट्रैक में नया रिकॉर्ड बनाया है पंजाब की हरमिलन कौर बैंस ने।
क्या रिकॉर्ड बनाया है कि तेलंगाना के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में 60वीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है और महिलाओं की 1500 मीटर दौड़ में नया रिकॉर्ड बनाया है। ठीक है, सुनीता रानी का पहले रिकॉर्ड था आपका 4 मिनट 6 सेकंड का, उसको क्या कर दिया है, तोड़ दिया है। ठीक है, मैं स्क्रीनशॉट दे देता हूं उसका पहले वाले का, कोई बात नहीं। चलिए ठीक, 4 मिनट 6 सेकेंड। ठीक है, Doubtnut ऐप आपको बच्चा डाउनलोड करना है। Good morning Eric, good morning Royal. ठीक है, तो 4 मिनट 6 सेकंड का रिकॉर्ड तोड़ दिया। अब इससे क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि हाल ही में सुनीता रानी का जो रिकॉर्ड था 4 मिनट 6 सेकंड का, वो किसके द्वारा तोड़ा गया है। ठीक है, सबसे पहले आपसे क्या एथलेटिक जो एथलीट है उसका नाम पूछा जा रहा है। गुड मॉर्निंग। ठीक है, उसका नाम पूछा जा रहा है, फटाफट से नाम बताएंगे कि किसने आपका सुनीता रानी द्वारा जो रिकॉर्ड था 19 साल का, ठीक है, उसको तोड़ दिया है। फटाफट से जल्दी जल्दी से बताएंगे कि किसने तोड़ा है। बेटा ये क्लास 7 बजे स्टार्ट हो जाती है, 7 बजे आप ज्वाइन करेंगे डेली बेसिस पर। सुबह करंट अफेयर्स हम करते हैं जो सब एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो कोशिश कीजिए कि 7 बजते ही आप इस क्लास को ज्वाइन कर सकें। Good morning Meenu, good morning Rohan Kumar, good morning Balram. चलिए, तो हरमिलन कुमार, हरमिलन कौर बैंस ने ये रिकॉर्ड तोड़ा है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि हरमिलन कौर बैंस ने अभी हाल ही में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है तो वो कितने मीटर की दौड़ में बनाया है, जल्दी से बताएंगे। करेक्ट है भवन चोपड़ा, कितने मीटर की दौड़ में वो राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया गया है, जल्दी से, कितने मीटर की दौड़ में वो राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया गया, फटाफट। चलो, प्राची मोटला, बलराम, मैरी, सूरज, कपिल, बालू, बहुत बढ़िया, स्काई, धीरज, जूली पांडे। कितने? 1500 मीटर बेटा, किलोमीटर नहीं, 1500 किलोमीटर भागेगा तो मर ही जाएगा इंसान। ठीक, 1500 मीटर कितने में? 1500 मीटर की। गुड मॉर्निंग, ठीक है, यस बिल्कुल करेक्ट है पवन नागर, भवन चोपड़ा, मीनू साहू, 1500 मीटर की रेस में ये काम किया है। ठीक है, चलिए, तो ये दो क्वेश्चन यहां से पूछे जा सकते हैं। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर अगली न्यूज पर हम लोग चलने वाले हैं। हाँ सही कह रहा हूं मैं, हंसने की बात नहीं है इसमें।
Good morning Amit, good morning के के। चलो स्क्रीनशॉट ले लिया बच्चा, अगले न्यूज पर चलते हैं फटाफट से, ठीक है, अगली न्यूज पर चलते हैं। करेक्ट है सूरज आपका, हाँ कोई बात नहीं, वो तो मैं समझ गया था। चलो फिनो पेमेंट बैंक, ठीक है, बैंक का नाम क्या है? फिनो पेमेंट बैंक। ले तो लिया बेटा, स्क्रीनशॉट नहीं लिया, ले लो जल्दी से ले लो, जल्दी जल्दी करा करो, ठीक है। गुड मॉर्निंग एवरीवन। चलो तो फिनो पेमेंट बैंक ने नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है किसको? पंकज त्रिपाठी को। जानते हो आप पंकज त्रिपाठी कौन है? कोई भी बच्चा ये बता सकता है कि पंकज त्रिपाठी कौन है? यस करेक्ट है प्रतीक्षा। पंकज त्रिपाठी कौन है किसी को भी पता है क्या? जल्दी जल्दी बताओ कि कौन है Pankaj Tripathi. Good morning Samrat boy. अच्छा नेटफ्लिक्स नहीं देखते हो? जो मिर्जापुर में बनते हैं, ठीक है, मिर्जापुर में जो मेन रोल जिनका है उनका नाम है पंकज त्रिपाठी, ठीक है। चलो लाइव क्लास बेटा सुबह सात बजे से हो जाता है दिल, दिलशाद, ठीक है। तो फिनो पेमेंट बैंक ने पंकज त्रिपाठी को क्या किया है? ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, ठीक है। फिनो पेमेंट बैंक जो है उन्होंने भारतीय अभिनेता पंकज त्रिपाठी को कितने साल की अवधि के लिए बेटा? दो साल की अवधि के लिए अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, ठीक है। पंकज त्रिपाठी जो है अपने उत्पादों और सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्लेटफॉर्मों पर फिनो पेमेंट बैंक के विपणन अभियानों का चेहरा होंगे, ठीक है। चलिए क्या क्वेश्चन, दो क्वेश्चन इसमें अल्टा पल्टी करके आपसे पूछे जा सकते हैं। कौन कौन से दो क्वेश्चन है? यस इंडियन एक्टर हैं, बहुत अच्छे, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा सकता है कि फिनो पेमेंट बैंक जो है उन्होंने किसको अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, जल्दी से बता दो, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत अच्छे से आप पढ़ रहे हो, रेगुलर आपको पढ़ना है, मैं बार बार बोल रहा हूं, रेगुलर पढ़ाई करनी है। चलो फिनो पेमेंट बैंक ने किसको, सात बजे से आठ बजे तक क्लास ये चलता है अमन कुमार, ठीक है, करंट अफेयर्स का, ठीक है। इसमें हम पूरा न्यूज़पेपर कवर करते हैं, जो भी न्यूज आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो सभी हम इसमें कवर करते हैं। ब्रांड एम्बेसडर होता है कि उसको अपना चेहरा बनाना, जैसे आप देखोगे कि किसी की एड में कौन होता है, शाहरुख खान आता है, किसी एड में सलमान खान आता है, ठीक है, तो वो क्या है, उसके ब्रांड एम्बेसडर हैं, अब उसकी कंपनी को पहचान देते हैं, ठीक है। चलो करेक्ट आंसर बता दिया सभी ने, पंकज त्रिपाठी। एक क्वेश्चन इसी में से ही घुमा के क्या पूछेगा कि पंकज त्रिपाठी किस ब्रांड के आपके किस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अभी हाल ही में, ये भी पूछा जा सकता है। तो उसमें से तीन कंपनी आपकी वो होंगी जिसके वो ब्रांड एम्बेसडर नहीं है और एक आपकी ऐसी कंपनी होगी जिसके वो ब्रांड एम्बेसडर हैं। जल्दी से बताएँगे। यस, मैरी ने करेक्ट आंसर बता दिया, बाकी लोग जल्दी जल्दी बताओ। Yes, Pankaj Tripathi correct answer है, करेक्ट है, करेक्ट करेक्ट करेक्ट। चलो, तो क्या फिनो पेमेंट बैंक, कौन सा बैंक? फिनो पेमेंट बैंक, ठीक है। तो फिनो पेमेंट बैंक के जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है पंकज त्रिपाठी को, ठीक है। तो आप एक चीज मैं बार-बार आपसे कह रहा हूँ कि रेगुलर रहना है, ठीक है। जो भी यूट्यूब पर इस वीडियो को देख रहे हैं फटाफट से लाइक का बटन दबा दोगे आप, ठीक है, फटाफट से लाइक का बटन दबा देंगे जो भी लोग इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं। चलिए आगे चलते हैं, ठीक। सिक्किम की राज्य मछली के रूप में कटले को घोषित किया गया है, ठीक है। ये क्या है? एक टाइप ऑफ क्या है? फिश है, ठीक है। यस, बिल्कुल, एयरफोर्स के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एयरफोर्स में करंट अफेयर्स कम से कम कम से कम पाँच से छह क्वेश्चन से भी ज्यादा पूछा जाता है। तो अगर आपका चाहे वो एनडीए हो, एयरफोर्स एक्स हो, वाई हो, ठीक है, उन सभी के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है सूरज यादव, ठीक है, आप इनको मिस नहीं कर सकते हो, ठीक। चलो, तो सिक्किम सरकार ने स्थानीय रूप से जो राज्य मछली के रूप में केटली के नाम को क्या किया है? घोषित किया है, ठीक है। इसका आपको साइंटिफिक नेम भी दिया गया है, ठीक है, नियोलिसोचिलिस हेक्सागोनलेपिस। पर ये आपको एक बार आप बस इसको पढ़ लो, याद आपको नहीं रखना है, ठीक है। आप बस ये याद रख लो, जब भी आएगा हेक्सा उसमें होना चाहिए, नियो उसमें होना चाहिए, तो इसी तरह के ऑप्शन आपको मिल जाएँगे बच्चा, ठीक है। चलो, इसके बाद क्या है? The decision has been taken to highlight importance of cattle fish, कि इसकी क्या महत्वपूर्णता है, इसको उजागर करने के लिए किया गया है। मछली का बाजार में मूल्य अधिक है और राज्य में जनता द्वारा पसंद किया जाता है। चलो, तो इससे दो क्वेश्चन आपके बनने वाले। स्क्रीनशॉट लेना है प्रीवियस का, फटाफट से बच्चा ले लो, फिर इसी पे चलेंगे। जल्दी जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी जल्दी से स्क्रीनशॉट इसका ले लो। ले लिया स्क्रीनशॉट इसका। चलो दोबारा से चलते हैं, ठीक है। पहला आपका पूछा जा सकता है कि जो सिक्किम राज्य है उन्होंने किस मछली को राज्य मछली के रूप में घोषित किया है, ठीक है, पहला क्वेश्चन आपका ये पूछा जा सकता है। जो भी बच्चे SSC, banking, railway, NDA, air force, XNY, state PCS, UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि जहां पर भी जिस भी एग्जाम में आपको अपने एग्जाम का सिलेबस पता होगा, जहां पर भी करंट अफेयर्स आपका आता है तो सेवन ए एम पर सुबह सात बजे आपको जुड़ जाना है मेरे साथ, ठीक है। और मैं आपसे बार-बार एक ही चीज कह रहा हूं, कुछ भी नहीं होता है एग्जाम में, किसी भी एग्जाम में सिर्फ एक ही चीज चाहिए होती है, आपकी रेगुलरिटी, उसी से ही आपका हार्डवर्क आ जाता है और उसी से ही आपकी सब रिवीजन, सब कुछ उसी एक रेगुलरिटी में आ जाता है। तो सुबह सात बजे डेली आपको एक भी क्लास मिस नहीं करनी है। गुड मॉर्निंग आनंद। चलिए एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, अच्छा ठीक है, तो एक और क्वेश्चन इससे आपसे घुमा के पूछा जा सकता है कि इसका नाम दिया जा सकता है कि जो केटले फिश है उसे किस राज्य में, गुड मॉर्निंग धीरज, उसे किस राज्य में राज्य मछली के रूप में, स्टेट फिश के रूप में घोषित किया गया है? जल्दी से, स्टेट फिश के रूप में वो एक ही है, हिंदी में आपको अलग लिखा जाता है, इंग्लिश में बेटा अलग लिखा जाता है, ठीक है। जल्दी से बताएंगे कि कौन से स्टेट में, कौन से राज्य में उसे, उन्हीं का ही चल रहा है, वन टैप किंग उन्हीं का ही चल रहा है। जो एसएससी जीडी वाले हैं उन सभी को ये सारे क्वेश्चंस हेल्पफुल होने वाले हैं, ठीक है। आप क्योंकि आपके एग्जाम की डेट आ गई है और आपसे रीसेंट करंट अफेयर पूछेगा। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो जिस भी बच्चे को लेना है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, फिर आगे चलेंगे। आ रहा है आपका कमेंट राम शर्मा, ठीक है बेटा। चलो आगे चलते हैं कि कानून और न्याय मंत्रालय न्यूज में है, क्या किया है इन्होंने? एक पहल करके अभियान शुरू किया है, एक पहल, ठीक है, एक पहल करके उन्होंने अभियान शुरू किया है। किस लिए किया है? टेली लॉ के तहत बड़े पैमाने पर पंजीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए एक पहल अभियान शुरू किया है, ठीक है। कब से कब तक चलेगा? एक पहल अभियान 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक चलने वाला है। कितने राज्य? 34 राज्य और केंद्रों के, 34 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के 633 जिलों में ये आपका क्या होगा? कॉमन सर्विस सेंटर शामिल होंगे, ठीक है। ये क्या करेंगे आपके, जो भी आपको रिलेटेड टू कम से कम पाँच क्वेश्चन आपके वहाँ पर पूछे जाएँगे करंट अफेयर्स से बेटा। पाँच क्वेश्चन आपके वहाँ पर करंट अफेयर्स से पूछे ही जाएँगे। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन क्या क्या पूछेगा कि कानून और न्याय मंत्रालय ने अभी हाल ही में एक नया अभियान शुरू किया है, एक नई स्कीम शुरू की है, उसका क्या नाम है? सबसे पहला क्वेश्चन आपसे यही पूछा जाएगा। जल्दी जल्दी से सभी बच्चे आंसर करेंगे कि क्या नाम है, ये आपसे सबसे पहले पूछा जाएगा। जल्दी से बता दो, ठीक है, ऐप वाले और उसके साथ यूट्यूब वाले, जल्दी जल्दी। ठीक है, थोड़ा सा मुझे लगता है ऐप पर लेट आता है, कभी वो लोग सिक्किम बता रहे, लास्ट वाला बता रहे हैं अभी, जहाँ पर राज्य मच्छी के रूप में केटली को क्या किया गया है, घोषित किया गया है। तो एक पहल अभियान है, ठीक है, क्या करेगा ये, ये जो लॉ से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस हैं, लॉ से रिलेटेड सभी जो जानकारी है उन्हें एक कॉमन सर्विस सेंटर के थ्रू आप तक पहुंचाएगा, एक कॉमन सर्विस सेंटर के थ्रू आप तक बेटा पहुंचाएगा। ठीक है, चलिए, कितने राज्यों में यह अभियान चलाया जाएगा, कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में यह अभियान बेटा चलाया जाएगा, जल्दी से बताएँगे। कितने राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में यह अभियान चलाया जाएगा? यस बेटा, बिल्कुल करेक्ट है। कितने? चौंतीस राज्यों में बच्चा यह अभियान चलाया जाएगा। कितने राज्यों में बच्चा? चौंतीस राज्यों में, thirty four state and union territories में। और एक चीज पूछी जा सकती है कि कितनी ग्राम पंचायत में, क्योंकि ये क्या है, एक राउंड फिगर का नंबर है, तो पूछा जा सकता है, ठीक है, कि कितनी ग्राम पंचायत में ये पहल चलाई जाएगी। बिल्कुल करेक्ट है सूरज यादव, वन टैप, पवन नागर, बिल्कुल करेक्ट है। डिस्ट्रिक्ट भी बता दिए, ग्राम पंचायत भी बता दो। जब डिस्ट्रिक्ट बता दिए तो, जब डिस्ट्रिक्ट बता दिए तो ग्राम पंचायत भी बेटा जल्दी से बता दो। विकास अवस्थी बहुत करेक्ट है बेटा, सूरज यादव बिल्कुल करेक्ट, वन टैप बिल्कुल करेक्ट बेटा, ठीक है। ग्राम पंचायत और बता दो यूट्यूब वालों, थोड़ा सा तुम पीछे चल रहे हो ऐप वालों से। चलो, पचास हजार ग्राम पंचायत, कितनी बच्चा? पचास हजार ग्राम पंचायत इसमें इंक्लूड होंगे, ठीक है। प्राची शर्मा इक्यावन नहीं, ठीक है, पचास हजार ग्राम पंचायत क्या होंगी बच्चा? इंक्लूड होंगे, और इक्यावन हजार चार सौ चौंतीस सेंटर बनेंगे। चलो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, अगली न्यूज पे चलेंगे। यस अशोक कुमार, हेलो साक्षी पांडे, चलिए फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आगे चलते हैं, ठीक। चलो बेटा, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं अपनी, ठीक है, क्या कह रहा है मणिपुर की। देखिए यहां पर जीआई टैग की बात हो रही है, ठीक है। जीआई टैग क्या होता है वो पहले समझा देता हूं मैं आपको 30 सेकंड में, ताकि आप ये समझ पाए कि क्या बात हो रही है, वरना आपके ये न्यूज ऊपर से जाने वाली है, ठीक है। जीआई का मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेटर्स, यानी कि कोई भी चीज का ये प्रमाणित कर पाना कि उसका ओरिजिन जो है, उसका जो उदय है वो कहां से हुआ है। जैसे कि अभी आपने देखा होगा कि लास्ट एक दो साल में किसकी लड़ाई चली थी, रसगुल्ला की लड़ाई चली थी कि वो कहां से है, ठीक है, वेस्ट बंगाल से है, उड़ीसा से है, ये पूरा जो आपका डिबेट है वो चल रहा था। तो इसी को क्या कहते हैं, जीआई इंडिकेटर। वो प्रेमलता मैं आपको दिलवा दूंगा क्लास के बाद, सारे स्क्रीनशॉट जितने भी आपको होंगे सारे हम लोग ले लेंगे, ठीक है। तो जीआई इंडिकेटर यही होता है कि आपका कोई चीज कहां की है, ठीक है, उसकी यूनिकनेस को बताता है, अनोखेपन को बताता है। तो मणिपुर के दो प्रसिद्ध उत्पाद कौन कौन से, एक तो आपका ये जो हती मिर्च है, ये जो मणिपुर के उखरुल जिले में पाई जाती है और अपने अनूठे स्वाद के लिए जानी जाती है, और आपका और क्या है, तमेंगलोंग मैंड्रिन ऑरेंज, ऑरेंज है, ठीक है, एक संतरा है, ठीक है, इस नाम का। इन दोनों को जीआई टैग प्रदान किया गया है। मणिपुर के इतिहास में क्या है, ये एक बहुत बड़ी बात है। क्या है बच्चा, बहुत बड़ी बात है, और इससे मणिपुर में किसानों की आय बढ़ेगी, ठीक है। तो आप पहले सबसे पहले नाम बताएंगे दोनों के, ठीक है, एक एक करके। वेस्ट बंगाल का है बच्चा, जूली पांडे वेस्ट बंगाल का है, एक एक करके। बहुत अच्छे साक्षी पांडे, न्यू स्टूडेंट हैं आप, रेगुलर रहना है, ठीक है। सुबह सात बजे हम लोगों की क्लास स्टार्ट हो जाती है, तो सात बजे से आपको क्लास में आ जाना है, ठीक। चलो फटाफट से दोनों नाम बता दो कि जो मणिपुर में जिन्हें जीआई टैग मिला है, एक एक करके आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि किन्हें आपका। बहुत अच्छे बलराम ने एक बता दिया है, ठीक है। दोनों का नाम आप एक एक करके बताएंगे कि किसको आपका जीआई टैग दिया है। कोई भी क्वेरी बच्चा आपको क्लास में कभी भी लगती है या फिर क्लास से बाहर भी ऐसा लगता है कि हमारे पास अभी टाइम टेबल हम लोगों का नहीं बन पा रहा है या फिर एग्जाम के हिसाब से स्ट्रेटजी नहीं बन पा रही है, तो वो सारी चीजें आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपको अगर टाइम होगा तो मैं इसी क्लास के बाद बता दूंगा, अगर टाइम नहीं होगा तो हम लोग स्पेशल सेशंस में इस चीज को कवर कर लेंगे कि कई बार बहुत सारी क्वेरीज होती है कि बच्चा पढ़ना चाहता है बट आप उसका एक रूटीन डेवलप नहीं हो पाता है, ठीक है। काफी सारी छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स हैं जो आप पूछना चाहते हो, ठीक। चलिए तो फटाफट दोनों नाम आप लोगों ने बता दिए हैं, बालू निदोनी, नीरज प्रजापति, निकिता, मैरी, देवचंद पटेल, ठीक, जूली पांडे, राम शर्मा, बलराम सिंह, ठीक। चलिए तो ये क्या है, दोनों आपके इनको जीआई टैग मिला है, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि कोई भी नाम आपको दे देगा, जैसे कि अगर हैती चिली का नाम देता है और ये पूछा जा सकता है कि ये कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं, कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं, तो आप क्या कहेंगे, ठीक है। राम जी डेली क्लास होती है ये सेवन ए एम पर, तो आप क्या आंसर करेंगे, किस स्टेट से ये बिलोंग करते हैं, किस स्टेट से ये बिलोंग करते हैं, ये आपको बताना है। चलिए बहुत अच्छे, बालू निदोनी, एरिक, कपिल, हाँ आर्यांशी आपके कमेंट जा रहे हैं बच्चा, एले, शिवानी प्रजापति, शिवानी अभी आप आए हो, स्काई, बलराम, सुधीर, ठीक है। यूट्यूब वाले भी कमेंट करेंगे फटाफट से कि कौन से स्टेट से ये बिलोंग आपका करता है। यस बलराम, ठीक है। मोटला आपने डिस्ट्रिक्ट नहीं पूछेगा, ठीक है, आपने डिस्ट्रिक्ट बताया है, डिस्ट्रिक्ट आपसे नहीं पूछा जाएगा मोटा, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट बहुत ही एकदम छोटी जानकारी हो गई है, बहुत ही डीप जानकारी हो गई है, वो आपसे नहीं पूछी जाएगी। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, अगले पे चलेंगे जल्दी से। यस, टेंथ ट्वेल्थ के लिए आपको आगे ये काम आएगा, ठीक है। चलिए, भारत के राजा ऋत्विक, ठीक है, क्या नाम है प्लेयर का, राजा ऋत्विक सेवेंथ ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। क्या बन गए हैं? Seventh grand master. Grand master जो टाइटल होता है वो किस खेल में दिया जाता है आपका? चेस में दिया जाता है बच्चा, शतरंज में दिया जाता है, ठीक है। इंडिया के राजा ऋत्विक जो हैं वो शतरंज के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, ठीक है। चलिए, वह देश के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। कहां के हैं ये खिलाड़ी? वारंगल के मूल निवासी हैं। कहां के हैं? वारंगल के मूल निवासी हैं ऋत्विक। उन्होंने प्रतिष्ठित कोच एनविस रामाराजू के नेतृत्व में रेस शतरंज एकेडमी में एडवांस कोचिंग से गुजर रहे हैं, एडवांस कोचिंग कर रहे हैं, जैसे आप कोचिंग करते हो, ठीक है, आईआईटी जेई की, नीट की, एसएससी, रेलवे, बैंकिंग की, ठीक। चलो, तो अभी हाल में कौन कौन से क्वेश्चन इससे पूछे जाएंगे, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि अभी हाल ही में भारत के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं, ठीक है। इससे पहले 69 ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं, ठीक है। जो ये टाइटल है ग्रैंड मास्टर का कौन से गेम में दिया जाता है? चेस में दिया जाता है, ठीक है। फटाफट से नाम आप लोगों ने बता दिया है, प्रिंस ने, बालू निदोनी ने, विकास ने, ठीक है।
स्काई, एरिक, कपिल विश्वकर्मा, मोटला, चलो नाम आप लोगों ने बता दिया है कि राजा ऋत्विक जो है वो सत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। कौन से बेटा? सत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, ठीक है। सत्तरवें ग्रैंड मास्टर राजा ऋत्विक भारत के बने हैं, ठीक है। और क्या पूछा जा सकता है? इनका मूल निवास आपसे पूछा जा सकता है कि कहां के ये हैं। फटाफट से आंसर करेंगे कि मूल निवास इनका पूछा जा सकता है कि ये कहां से बिलोंग करते हैं, कहां के मूल निवासी ये हैं। जल्दी से बताएंगे कि कहां के मूल निवासी ये हैं। बिल्कुल करेक्ट है प्रिंस, यस, विष्णु का करेक्ट है, कपिल का, एरिक का, ठीक है। कहां के हैं ये बच्चा? वारंगल के हैं, बिल्कुल करेक्ट है। सूरज यादव, वन टैप, राजा ऋत्विक, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन यहां से आपसे पूछे जा सकते हैं। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो बच्चा इसका। ये दो क्वेश्चन आपसे यहां पे पूछे जा सकते हैं, जल्दी से, ठीक है। कहां के हैं? वारंगल के हैं, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है सभी का। नेक्स्ट आईआरसीटीसी, आईआरसीटीसी क्या होता है? रेलवे, ठीक है। अगर याद करना हो तो Indian railway catering and tourism corporation, इन्होंने भारत का पहला स्वदेशी क्रूज लाइनर क्या कर दिया है? लॉन्च कर दिया है। क्या कर दिया है? क्रूज लाइनर लॉन्च कर दिया। क्रूज आप सभी को पता है कि क्रूज क्या होता है बेटा? क्रूज आपका पानी में बहुत बड़ा जो जहाज चलता है उसे क्या कहते हैं बेटा? क्रूज कहते हैं, ठीक है। तो Indian railway catering tourism corporation ने भारत में पहली स्वदेशी लग्जरी क्रूज के संवर्धन और विपणन के लिए जलमार्ग अवकाश पर्यटन प्राइवेट लिमिटेड द्वारा संचालित किए जा रहे कार्डेलिया परिभ्रमण के साथ हाथ मिलाया है और समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। चलिए, क्या क्वेश्चन यहां पर पूछा जा सकता है? क्या क्वेश्चन यहां पर? ओके नैन्सी कुमारी, आपकी पहली क्लास है बेटा, कंटिन्यू इसको रखना है हमें, ठीक है। क्या रखना है? कंटिन्यू रखना है, बिल्कुल। पानी का जहाज, ठीक है, इस तरह समझ सकते हो। एक ही क्वेश्चन इसमें से पूछा जाएगा कि जो आईआरसीटीसी है, जिन्होंने अभी स्वदेशी क्रूज लाइनर क्या किया, लॉन्च किया है, किस कंपनी के साथ मिलकर किया है, किस कंपनी के साथ मिलकर किया है, जल्दी से बताएंगे किस कंपनी के साथ मिलकर किया है, ये आपको बताना है। क्या हो गया, कोई प्रॉब्लम आ रही है?
जल्दी से बताएँगे कि कौन सी कंपनी के साथ मिलकर किया है। थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन आ गया अब तुम, तुम्हारा। ओके मोनू, ठीक है, चलिए कौन सी के साथ मिलकर किया है? Waterways leisure tourism private limited. और उनके कौन से क्रूज हैं? कॉर्डेलिया क्रूजेस इनके पास हैं। कौन से क्रूज हैं? कॉर्डेलिया क्रूजेस इनके पास हैं। ठीक है, फर्स्ट क्लास है, बहुत अच्छी बात है बेटा, रेगुलर रहना है। मैं आपसे एक ही चीज बार बार कह रहा हूं कि अगर आप रेगुलर रहेंगे, ठीक है, तभी आप एग्जाम को निकाल पाएँगे। अगर आप रेगुलर नहीं है, नियमित नहीं है, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर वीक में दो दिन पढ़ रहे हैं, तीन दिन पढ़ रहे हैं, तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है फिर कोई भी एग्जाम निकालना, चाहे वो आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन बच्चे कर रहे हो। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो, अगली न्यूज पर हम लोग चलने वाले हैं। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अगली न्यूज पर हम लोग चलने वाले हैं। Good morning Muskan, good morning Ankit. चलिए अगली न्यूज पर चलते हैं बच्चा। नीति आयोग जो है उन्होंने किसके साथ टाई अप किया है? इसरो के साथ टाई अप किया। इसरो सभी को पता है कि इसरो क्या है? कोई ऐसा बच्चा है जिसको इसरो के बारे में नहीं पता है कि सर मुझे नहीं पता कि इसरो क्या होता है, मैं तो पहली बार इसरो नाम का वर्ड सुन रहा हूं। कोई ऐसा है? इसरो होता है आपका इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है बेटा? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, जो कि क्या करती है पता है, ठीक है नीरज, बहुत अच्छे बेटा, नैन्सी आपको भी पता है, ठीक है। चलो तो न्यूज देखते हैं। नीति आयोग जो था, जो पहले प्लानिंग कमीशन होता था आपका, उन्होंने इसरो के साथ क्या कर लिया है? टाई अप कर लिया है। और सीबीएसई जो है, ठीक है, इसरो और सीबीएसई के साथ टाई अप कर लिया है। तो क्या करेंगे ये लोग? स्पेस चैलेंज लॉन्च करेंगे सीबीएसई स्कूल में। नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन के थ्रू क्या करेंगे? स्कूली छात्रों के लिए स्पेस चैलेंज शुरू किया है। ये क्या करेंगे? यह चुनौती देश भर के उन सभी स्कूली छात्राओं के और शिक्षकों के लिए तैयार है जो कि अटल टिंकरिंग लैब वाले स्कूलों से जुड़े हैं और साथ-साथ गैर एटीएल स्कूलों के लिए भी ये चीज है, ठीक है। कैसे कैसे, अच्छा ठीक है नीरज, बहुत अच्छे बेटा। चलो तो आपको यहां पर नहीं, कई बार नकली क्वेश्चन भी नहीं पता होता है, ठीक है प्रिंस, जो आपको नकली लग रहा है वो बाकी सब दो तीन बच्चे हैं जो कह रहे हैं मुझे नहीं पता है।
ठीक है बच्चा, चलिए तो सबसे पहले पूछा जाएगा कि नीति आयोग ने किस किस के साथ पार्टनरशिप की है इस मिशन को। कौन सा मिशन है बेटा ये? स्पेस चैलेंज मिशन को चलाने के लिए। पहला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, जल्दी से बता दो कि नीति आयोग ने किस किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ हाथ मिलाया है। यस, भारतीय स्पेस एजेंसी है, बहुत अच्छे अमन, ठीक है। इसी तरह से आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है किस किस के साथ हाथ मिलाया। बहुत अच्छे, इसरो, सीबीएसई। नहीं, तीन चार साल पुराना आपको करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक साल पुराना आपको करना है। एक साल का जो करंट अफेयर है बेटा वो आपको करना है, पूरा आपको नहीं करना है, ठीक है। यस, इसरो और सीबीएसई के साथ बेटा हाथ मिलाया है। किसके साथ बेटा? इसरो और सीबीएसई के साथ हाथ मिलाया है। इसरो और सीबीएसई के साथ बच्चा हाथ मिलाया है। इसके साथ साथ और क्या पूछा जाएगा? ठीक है, प्रज्ञा, आपको सभी स्क्रीनशॉट मिल जाएँगे बच्चा, ठीक है, बाद में आप ले सकते हैं, लेट हो गए कोई बात नहीं, टाइम पर आने का यही फायदा होता है, ठीक, कि आपको सभी चीजें मिल जाती हैं। अब अगला क्वेश्चन पूछेगा कि नीति आयोग ने इसरो और सीबीएसई के साथ मिलकर किस मिशन को लॉन्च किया है? किस मिशन को लॉन्च किया है? यस, बिल्कुल करेक्ट है नीरज, ठीक है, इसरो का आप बता रहे हो। अच्छा, आप पढ़ते हो उसमें बेटा कृष्णानंद, आप स्कूल में पढ़ते हो क्या? यस, बिल्कुल करेक्ट है। स्पेस चैलेंज, क्या नाम है मिशन का? स्पेस चैलेंज है। स्पेस चैलेंज आपका उस मिशन का नाम है। तो ये दोनों ही टाइप के स्कूलों के लिए है, चाहे उसमें अटल टिंकरिंग लैब हो या फिर अटल टिंकरिंग लैब नहीं हो, दोनों के ही लिए है। क्या समझ में नहीं आया आप पूछ सकते हैं आशीष कि आपको क्या चीज समझ में नहीं आई है। अगर आप, आपने आज से पहले करंट अफेयर नहीं पढ़े तो थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको, ठीक है, दो से तीन दिन में आपको सब कुछ समझ में आने लगेगा रेगुलर आने पर, ठीक। चलिए, तो दोबारा से एक क्विज का टाइम हो गया है, तो इसमें हम लोग तीन क्वेश्चन करेंगे जो आपको पॉपअप के रूप में दिखाई देंगे। उन तीनों के आपको फटाफट से जल्दी से आंसर करने हैं और फिर हम लोग उसे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ऐप वालों को भी वो दिखाई देंगे पॉपअप के रूप में और सीधे यूट्यूब वालों को दिखाई देंगे। यूट्यूब वालों से मैं कहूँगा कि कल से कोशिश करें कि ऐप पर क्लास लें, ठीक है। Doubtnut ऐप आपको डाउनलोड करना है और वहाँ पर आप सात बजे क्लास ले सकते हैं। चलिए, पहला क्विज आपके सामने है। पहला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है कि इनमें से कौन से काल में आपके ओस्ट्रिच मिलते थे। ओस्ट्रिच जो थे कौन से काल में पाए जाते थे? यस, स्पेस चैलेंज की हम लोग बात कर रहे थे, सूरज यादव और आशीष गेमर, ठीक है। क्या नाम था मिशन का आपका? स्पेस चैलेंज, ठीक है। तो आपको चार पीरियड दिए हुए हैं, बताना है किसमें ओस्ट्रिच पाए जाते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे बेटा। Dash is considered to be oldest discovery of Indus Valley civilization. कि इनमें से कौन सी जगह ऐसी है जो कि आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन जो थी उसकी सबसे पुरानी जगह है। इंडस वैली सिविलाइजेशन की सबसे पुरानी जगह है। जल्दी से, यस मुस्कान करेक्ट है बेटा आपका। अगला क्वेश्चन बच्चा आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सी बुक बाण भट्ट ने लिखी है। बाण भट्ट एंशिएंट हिस्ट्री जब आप पढ़ेंगे बेटा, प्राचीन भारत का इतिहास जब आप पढ़ेंगे तो उसमें क्या है, बहुत ही फेमस राइटर हैं। कौन से? बाण भट्ट, ठीक है। चलो अभी ऐप वाले बताएँगे कि आपको क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहे हैं। अगर क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहे हैं तो फटाफट से यस कमेंट करेंगे, वाई ई एस यस कमेंट करेंगे अगर आपको क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहे हैं। यूट्यूब वाले जो Doubtnut यूट्यूब चैनल पर हैं फटाफट से बताएँगे। चलिए अब सभी बच्चे जल्दी जल्दी से आंसर करेंगे। आप तो ऐप पर हो ना, ऐप वाले क्यों बता रहे हो, यूट्यूब वालों से पूछा है। चलो कौन से पीरियड में ओस्ट्रिच पाए जाते थे, जल्दी जल्दी से आंसर बताएँगे सभी लोग। अब बहुत सारे सही हैं प्रिंस, बहुत अच्छे बेटा, ठीक है। अब आपके रेगुलर सारे सही हो रहे हैं सभी क्लासेस में, बहुत अच्छी बात है। जल्दी से वन टैप किंग ने बता दिया है, मोटला ने, जूली पांडे ने, आर्यांशी ने, ठीक, बाकी लोग बताएँगे, राम शर्मा ने, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या है बच्चा? पेलियोलिथिक पीरियड, ठीक है, पेलियोलिथिक पीरियड यानी कि फोसिल से रिलेटेड जो पीरियड था, ठीक है। ओके, आपके मोबाइल में मुस्कान, बहुत अच्छे बच्चा, ठीक है। मोहम्मद जमाल शेख, ओके, ठीक है। तो पैलियोलिथिक यानी कि जो फोसिल से रिलेटेड पीरियड था। आगे चलते हैं, ठीक है। पैलियो वर्ड जहाँ पर भी आ जाए, पी ए एल ई ओ, ठीक है, मतलब फोसिल्स। आगे चलोगे बेटा, तीनों सही थे, ठीक है, बहुत अच्छे बच्चा।
चलिए, dash is considered to be oldest discovery of Indus Valley civilization. जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है आपकी, उसमें सबसे पुरानी जगह अगर हम लोग देखते हैं, ठीक है, ओल्डेस्ट डिस्कवरी अगर हम लोग देखते हैं तो कहां है? भीरदाना आपकी ओल्डेस्ट डिस्कवरी है। क्या है? ओल्डेस्ट डिस्कवरी है, ठीक है, क्या है आपकी? ओल्डेस्ट डिस्कवरी है बच्चा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ठीक, लास्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं, ठीक है, ओके, कि बाणभट्ट ने कौन सी बुक इसमें से लिखी थी? Which of the following is an ancient written by Banabhatta? इनमें से कौन सा लिटरेचर, कौन सी बुक, कौन सा साहित्य आपका बाणभट्ट ने लिखा था? तो आपका यस अमन कुमार बिल्कुल करेक्ट है आपका, सूरज यादव आपको भी करेक्ट है। क्या आंसर है? कादम्बरी। क्या है आंसर? कादम्बरी बच्चा आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो इस क्लास में हम लोग इतना ही करेंगे। हम लोगों ने बहुत सारी न्यूज की है, उसके साथ साथ क्विज किया है। फटाफट से बताएंगे कि कैसी लगी आपको ये क्लास। जल्दी से जल्दी से अपना फीडबैक दीजिए कि कैसी लगी आपको ये क्लास, फिर हम लोग एक दो चीजें डिस्कस करेंगे कि आपको ये क्लास कैसे लगी। सबसे पहले चलिए, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब इसमें हम लोग कुछ चीजें देख लेते हैं। पहला, अगर आप इसमें से किसी भी एग्जाम की, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एसएससी की, रेलवे की, बैंकिंग की, स्टेट पीसीएस, एनडीए, ठीक है, उसके बाद air force, X and Y, C TET, इन सब की अगर प्रिपरेशन आप कर रहे हैं इनमें से किसी भी एग्जाम की या फिर स्टेट के किसी भी एग्जाम की, चाहे वो कांस्टेबल हो या फिर बाकी सब एग्जाम्स हो आपके, तो आपको ये सुबह सात बजे वाली क्लास लेना मस्ट है, क्योंकि करंट अफेयर्स आपके हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ नीट जेई को छोड़ दीजिए तो आपके ट्वेल्थ के बाद जितने भी एग्जाम होते हैं सभी में, अच्छा बहुत अच्छे, तो अगर आपका पहली बार लगा है तो आपको रेगुलर आना है, ठीक। तो क्या करेंगे आप इस क्लास में रेगुलर आएंगे, क्योंकि सभी एग्जाम्स में ये पार्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी एग्जाम का आपका एक साथ कवर हो जाएगा। दूसरी चीज, इस क्लास में हम लोग थ्योरी तो कर ही रहे हैं, ठीक है, साथ में आपका प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, यानी कि जो न्यूज आप पूरे दिन की पढ़ते हैं उसमें से किस तरह के क्वेश्चन बनाए जाते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, वो सब भी कवर आपके हो रहे हैं। थर्ड चीज क्या है आपकी, ओके, एसएससी जीडी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरी क्या चीज है, आप एक पैटर्न सीख रहे हैं। किस तरह का पैटर्न सीख रहे हैं कि एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन बनाए जाते हैं। कल को आपको कोई भी अगर न्यूज़पेपर कवर कर रहे हैं, कोई भी मैगजीन कवर कर रहे हैं, ठीक है, कि मैं तीन महीने की इस मैगजीन से करंट अफेयर पढ़ लेता हूं, तो आपको ये पता रहेगा कि आपको ये चीज पढ़नी है और ये चीज छोड़नी है। जब आपको ये पता चल गया कि क्या आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो आप कभी भी फेल नहीं हो सकते। चलिए इस क्लास में करेंगे हम इतना ही। अब मिलेंगे हम लोग कल सुबह सात बजे सेम टाइमिंग पर, और आज जितनी भी देश विदेश में घटनाएं होंगी और जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगी वो सभी कल सुबह सात बजे।